नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे the AgriFact YouTube चैनल पर। लगभग सभी किसान भाइयों के खेत में कपास में टिंडे लगने की प्रक्रिया चालू हो गई है, लेकिन बहुत से किसान भाइयों के खेत में कपास के जो bolls है उनकी जो साइज है वो बहुत ही छोटी है। बहुत से किसान भाई परेशान हो गए कि अपने कपास में टिंडों का साइज और वजन कैसे बढ़ाए। तो इसलिए किसान भाइयों, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि कपास में टिंडों का साइज और वजन कैसे बढ़ाए। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। वीडियो को शुरुआत करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में से शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन दिया है उसे भी जरूर प्रेस कीजिए। तो किसान भाइयों, आपको अगर अपने कपास में टिंडों का साइज और वजन बढ़ाना है तो आपको यूज करना है gharda chemical का चमत्कार टॉनिक, जो कि एक प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर है। चमत्कार क्या करता है किसान भाइयों, आपके कपास में वेजिटेटिव ग्रोथ को स्टॉप करता है और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ को बढ़ाता है। अगर किसान भाइयों आपको वेजिटेटिव ग्रोथ और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ क्या होती है इसके बारे में पता नहीं है तो मैं आपको शॉर्टली बताना चाहूंगा। जो वेजिटेटिव ग्रोथ होती है इसमें कपास की सिर्फ बढ़वार होती है, यानी कपास की सिर्फ हाइट बढ़ना, इसे हम कह सकते हैं कपास की वेजिटेटिव ग्रोथ होना। और जो रिप्रोडक्टिव ग्रोथ होती है किसान भाइयों, उसमें क्या होता है, कपास में ब्रांचिंग बढ़ती है, फूल और पातों की संख्या में वृद्धि होती है, कपास में भरपूर मात्रा में टिंडे लगते हैं और उनका साइज और वजन भी बढ़ता है। इसे हम कह सकते हैं रिप्रोडक्टिव ग्रोथ। तो आपको रिप्रोडक्टिव ग्रोथ और वेजिटेटिव ग्रोथ के बारे में तो समझ आ गया। तो इसलिए किसान भाइयों, ये जो समय चल रहा है इस वक्त हमें कपास में रिप्रोडक्टिव ग्रोथ बढ़ानी है, तभी आप अपने कपास में टिंडों का साइज और वजन बढ़ा पाएंगे। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, इसके लिए आप अपने कपास में निपिंग भी कर सकते हो। इसमें क्या होता है, कपास का जो टॉप एंड होता है उसे थोड़ी मात्रा में कट किया जाता है, इसे हम हमारे इधर शेंडा खुडनी भी कहते हैं। यदि किसान भाइयों आपको कपास के टॉप एंड कटिंग का कोई एक्सपीरियंस है और आपको लगता है कि इसका एकदम अच्छा रिजल्ट आएगा, तभी आप अपने कपास में कटिंग का इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो आप सीधे सीधे gharda के chamatkar pgr का यूज कीजिए, उससे भी आपके कपास में रिप्रोडक्टिव ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ेगी और वेजिटेटिव ग्रोथ एकदम अच्छी तरीके से स्टॉप हो जाएगी। रिप्रोडक्टिव ग्रोथ बढ़ने से क्या होगा, कपास में जो टिंडे है उनका साइज बढ़ेगा, उनका वजन बढ़ेगा और आपके कपास में भारी मात्रा में उपज बढ़ेगी। तो इसलिए किसान भाइयों, आपको इस वक्त आपके कपास में gharda के chamatkar pgr का यूज करना है। इसका जो डोज है आपको 30 एम एल प्रति 15 लीटर स्प्रे पंप के लिए इस्तेमाल करना है और इसकी जो कीमत है यह आपको मार्केट में 500 एम एल का पैक सात सौ रुपीज के आसपास मार्केट में मिल जाएगा। और इसके साथ किसान भाइयों, आपको जीरो बावन चौंतीस वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर और boron 20% का भी इस्तेमाल करना है। इनका भी आपको अपने कपास में एकदम मैजिकल रिजल्ट देखने को मिलेगा। लगभग बहुत से किसान भाई इन दोनों का प्रयोग करते हैं। ये क्या करते हैं किसान भाइयों, आपके जो कपास में टिंडे लगते हैं उनकी उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करते हैं और कपास में लगने वाले टिंडों का साइज और वजन भी बढ़ाते हैं, जिसके कारण आपके कपास की उपज में भारी मात्रा में वृद्धि होती है। तो इसलिए किसान भाइयों, आप इन दोनों का भी इस्तेमाल जरूर कीजिए, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। किसान भाइयों, आपको जो जीरो बावन चौंतीस डब्ल्यू एस फर्टिलाइजर है इसका 100 ग्राम प्रति 15 लीटर स्प्रे पंप के लिए इस्तेमाल करना है। और जो बोरान 20 परसेंट है, यह जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यह महादन का बोरान है। अन्य कोई भी कंपनी का बोरान आप इस्तेमाल कर सकते हो और इसका जो डोज है वो आपको 30 ग्राम प्रति 15 लीटर स्प्रे पंप के लिए इस्तेमाल करना है। इस प्रकार से किसान भाइयों, आप चमत्कार जैसे पीजीआर ज़ीरो बावन चौंतीस और बोरान इन जैसे केमिकल का इस्तेमाल कर सकते हो। आपको कपास में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। निश्चित ही आपके कपास में भारी मात्रा में वृद्धि होगी, आपके कपास में लगने वाले टिंडों का साइज और वजन जरूर बढ़ेगा। तो किसान भाइयों, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइए। आई होप आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज आप इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। वीडियो के रिगार्डिंग आपकी कोई समस्या हो तो हमें कमेंट में जरूर बताइए। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन दिया उसे भी जरूर प्रेस कीजिए। तो फिर मिलेंगे किसान भाइयों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।